Welcome to Target with SAH. दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से ऑल इंडिया में एग्रीकल्चर की कोई भी वैकेंसी आती है तो आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दी जाती है ताकि आप लोगों को जानकारी हो सके और आप लोग अगर अप्लाई करना चाहें तो उस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो एग्रीकल्चर जॉब से रिलेटेड अपडेट पाने के लिए को जो नई भर्तियां आती हैं उनकी जानकारी पाने के लिए आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे आप लोगों को एग्रीकल्चर जॉब्स की अपडेट मिलती रहेगी। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक नई एग्रीकल्चर भर्ती के बारे में, नई कृषि भर्ती के बारे में, जो कि BAU की Agriculture Vacancy निकल के आई है ऑफिशियल नोटिफिकेशन से। यहाँ पे पूरी जानकारी दी जाएगी, एलिजिबिलिटी क्या है, पोस्ट कितनी होंगी और सैलरी क्या होगी, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, तो पूरी जानकारी दी जाएगी। वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिए, पूरी बात समझ में आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो यहाँ आ गए हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे। ये नोटिफिकेशन निकल के आया है BAU की तरफ से, मतलब बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की तरफ से, जो कि सबौर भागलपुर में स्थित है। आप लोगों की डेट अट्ठाईस दो दो हज़ार तेईस को ये जारी किया गया है। ठीक है, एडवर्टाइजमेंट नंबर तीन दो हज़ार तेईस, advertisement for recruitment for to the post of subject matter specialist की ये वैकेंसी है। और तो यहाँ पे ये पहले पेज पे शॉर्ट नोटिफिकेशन दिया गया है, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे टोटल वैकेंसीज हैं वो उनचास हैं, उन्नीस वैकेंसी बैकलॉग हैं, करंट वैकेंसी तीस हैं, तो टोटल मिला के उनचास वैकेंसी होने वाली हैं। और यहाँ पे तो एप्लीकेशन स्टार्ट हो गए हैं अट्ठाईस तीन दो हज़ार तेईस से और लास्ट डेट सबमिट करने की जो है बारह चार दो हज़ार तेईस है। इसको आप लोग प्रिंट लेके और आप लोगों को भेजना पड़ेगा। ठीक है, तो इसकी लास्ट डेट रिसीव करने की बारह चार है। ठीक है, अब यहाँ पे आ जाते हैं डिटेल एडवर्टाइजमेंट पे। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, और यहाँ पे मेन मेन बातें मैं आप लोगों को बता देता हूँ बिल्कुल शॉर्ट में। देखिए, name of the post, subject matter specialist और ए बैकलॉग वैकेंसीज ये यहाँ पे दी गई हैं। ये दिया गया है सीरियल नंबर, डिसिप्लिन और नंबर ऑफ पोस्ट, और ये रोस्टर वाइज पोस्ट बैकलॉग। ठीक है, ये एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग की एक वैकेंसी, एग्रीकल्चर एक्सटेंशन की एक, एग्रोनॉमी की तीन, एंटोमोलॉजी की दो, होम साइंस की तीन, हॉर्टिकल्चर की तीन, प्लांट ब्रीडिंग एंड जेनेटिक्स की एक और प्लांट पैथोलॉजी की दो, सॉइल साइंस की एक और वेटनरी साइंस की दो, टोटल उन्नीस हो गई यहाँ पे। और ये रोस्टर वाइज पोस्ट बैकलॉग दिया गया है। ठीक है, करंट वैकेंसी जो अब आई हैं ये उन्नीस तो पहले की हैं बैकलॉग, और ये करंट वैकेंसी जो है सीरियल नंबर ये डिसिप्लिन दिया गया है। ठीक है, नंबर वन पे है एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग, चार पोस्ट हैं, और एग्रीकल्चर एक्सटेंशन की तीन है, एग्रोनॉमी की चार है, एंटोमोलॉजी की एक है, होम साइंस की तीन है, हॉर्टिकल्चर की चार है, प्लांट ब्रीडिंग एंड जेनेटिक्स की तीन है, प्लांट पैथोलॉजी की एक है, सॉइल साइंस की चार है, वेटनरी की साइंस वेटनरी साइंस की तीन है, टोटल मिला के तीस हो गई। तो ऊपर उन्नीस नीचे तीस, मतलब ये बैकलॉग ये करंट, टोटल मिला के आप लोगों की वैकेंसी हो गई उनचास। ठीक है, तो उनचास वैकेंसी निकल के आई हैं यहाँ पे। और पे लेवल आपका रहने वाला है, देखिए ये पे लेवल पंद्रह हज़ार छः सौ उनतालीस हज़ार सौ, ये जीपी आपका चौवन सौ होने वाला है, ठीक है। और एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो यहाँ पे एक हज़ार रुपये आपके लगने वाले हैं unreserved B C E B C E W S के लिए, ठीक है। और दिव्यांग या female candidate S C S T Bihar state only के लिए लगने हैं ढाई सौ रुपये। अदर स्टेट वाले जो अप्लाई करेंगे उनके लिए एक हज़ार ही लगेगा। एसेंशियल क्वालिफिकेशन देखिए यहाँ पे दी गई है, ये good academic record with at least 55% of the marks on the equivalent grade of B in the seven point scale with letter grades O A B C D E, ठीक है, and F at the masters degree level, ठीक है। तो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है आपके पास मास्टर डिग्री होनी चाहिए, ठीक है, और उसके उसमें नेट भी होना चाहिए एन ए ए एस से, national academy of agriculture science new Delhi. और भी कुछ पॉइंट्स में यहाँ पे बहुत कुछ लिखा हुआ, आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। मैक्सिमम एज लिमिट जो है वो यहाँ पे दी गई है अनरिजर्व कैटेगरी मेल के लिए सैंतीस वर्ष और बैकवर्ड क्लासेस के लिए जो दी गई है मेल फीमेल चालीस वर्ष, अनरिजर्व कैटेगरी फीमेल के लिए चालीस वर्ष और एस सी एस टी के लिए बयालीस वर्ष, ठीक है। एज कैलकुलेट की जाएगी अट्ठाईस तीन दो हज़ार तेईस को। और रिजर्वेशंस की बात करें तो बिहार स्टेट के गवर्नमेंट रूल के हिसाब से दिया जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे लिखना है अप्लाई कैसे करना है, how to apply, तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को अप्लाई करना है। यहाँ पे देखिए ये लिंक दिया गया है W W W dot B A U S A B O U R dot A C dot in, मतलब B A B A U और Sabour dot A C dot in ये दिया गया है, ठीक है। और अट्ठाईस तीन दो हज़ार तेईस से पहले आ, मतलब रात को बारह बजे से पहले आप लोगों को अप्लाई कर देना है। और यहाँ पे इम्पोर्टेंट करके लिखा हुआ, इसी में प्रिंट आउट लेना है हार्ड कॉपी का, उसको अपने डाक समरी सीट नाइन कॉपीज़ होंगी और यहाँ पे सेल्फ अटेस्ट करके डॉक्यूमेंट के साथ आप लोगों को भेज देना है, ठीक है। ये बारह चार दो हज़ार तेईस से पहले वहाँ पे रिसीव हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे ये ऑफिस इंचार्ज, ये मतलब एड्रेस लिखा हुआ, इस एड्रेस पे आप लोगों को भेजना है, चाहे स्पीड पोस्ट से भेजिए चाहे रजिस्ट्री द्वारा भेजिए, और अदर मोड से अगर भेजेंगे तो आप लोगों का ये अलाउ नहीं होगा। और यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस क्या है देखिए, अस्सी परसेंट अस्सी मार्क्स जो होंगे वो आप लोगों के मार्क्स के होंगे, ठीक है, और क्राइटेरियाज के होंगे, और बीस मार्क्स होंगे वो इंटरव्यू के होंगे। तो क्राइटेरियाज क्या होने वाले हैं, एकेडमिक क्वालिफिकेशंस के सिक्सटी मार्क्स होंगे और एक्सपीरियंस इन प्रोफेशनल फील्ड के दो मार्क्स होंगे, और रिकग्नाइजेशंस अवार्ड या स्पेशल अटेम्पमेंट्स के तीन होंगे, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ के पाँच होंगे, पब्लिकेशंस के दस होंगे और फिर इंटरव्यू के बीस होंगे, ठीक है। तो टोटल सौ नंबर पे आप लोगों की मेरिट बनेगी। बाकी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट दिए गए हैं, इनको देख लीजिए, और जनरल टर्म्स एंड कंडीशंस दी गई है, इसको भी आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। फिलहाल जो मेन पॉइंट थे मैंने बता दिया है इसके बारे में। और ये नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट वगैरह ये सब इसी में अटैच्ड हैं ये नोटिफिकेशन में, ठीक है। एकेडमिक क्वालिफिकेशंस कैसे क्या कैलकुलेट की जानी है, साठ मार्क्स और दो मार्क्स और तीन मार्क्स, ये सब यहाँ पे लिखा हुआ है। ये सब पूरी प्रोसेस यहाँ पे दी गई है। तो ये पूरा हो गया नोटिफिकेशन आपका यहाँ पे ख़त्म। लास्ट में बीस मार्क्स इंटरव्यू के टोटल सौ, ठीक है। यहाँ बस इतना ही दिया गया है, ग्यारह पेज का नोटिफिकेशन है। आप लोगों को ये नोटिफिकेशन चाहिए तो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल देता हूँ, वहाँ पे आप लोग जाके डाउनलोड कर सकते हैं। नोटिफिकेशन चाहिए तो आप लोग ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, agriculture jobs all India comma target with S H, ये पूरा नाम सर्च कर लीजिए या फिर इतना सर्च कर लीजिए टारगेट विद SAH नाम से, और आप लोगों को ये वाला आइकॉन दिखा, ये चैनल दिख जाएगा, इसको ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे सभी जॉब्स के अब मैं नोटिफिकेशन डालता रहता हूँ, सबके वीडियो बनाता हूँ और नहीं भी बनाता हूँ, मतलब जिनके वीडियो नहीं बनाता हूँ वो भी नोटिफिकेशन आप लोगों को यहीं पे मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग इस टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे बहुत सारे नोटिफिकेशन डाले हैं जिनकी डेट अभी भी वैलिड है, और आप लोग यहाँ पे जाके इसको पढ़ के आप ज्वाइन कर सकते हैं, और यहाँ पे आप लोगों को सभी एग्रीकल्चर जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तो वीडियो पसंद आया है तो अपने स्टडी ग्रुप में अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिए, ताकि इस क्वालिफिकेशन के साथ जो भी स्टूडेंट है इसमें अप्लाई कर सके और एक जॉब ले सके। एग्रीकल्चर फील्ड में बहुत कम जॉब निकलती हैं, इन्फॉर्मेशन मिलना मुश्किल होती है। मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देता रहता हूँ, तो आप लोग सपोर्ट कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे और वीडियो पाने के लिए एग्रीकल्चर जॉब से रिलेटेड। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, नमस्कार।